हेलो मेरे दोस्तों, कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ Chapter -2 मानव नेत्र रंग बिरंगा संसार। तो पिछली जो वीडियो है उसमें मैंने आपको मानव नेत्र के बारे में बताया है और ये भी बताया कि उसमें केशिकाएँ होती हैं दो प्रकार की, पहली होती है शंक्वाकार, दूसरी होती है दंडवाकार। दंडवाकार क्या करती हैं? प्रकाश की गति को बताती हैं, कितनी तेज़ी से आ रहा है प्रकाश। शंक्वाकार क्या करती हैं? जो वस्तु हमने देखी है उसकी कलर में बताती है। हमने देखा होगा किसी भी व्यक्ति जो है कलर में अंतर नहीं कर पाता है। जैसे मेरे पास ये एक बॉक्स है तो इसमें काफ़ी सारे कलर देखने को मिल जाते हैं। तो अब इसमें कलर बहुत सारे हैं तो वह कलर में अंतर नहीं कर पाता है, लेकिन उसे दिखाई बिल्कुल साफ देता है। उसमें शंक्वाकार की कमी रहती है उसकी आँख में। अब हम इसमें टॉपिक में बात करते हैं, मुर्गा सूर्यास्त होते ही चिल्लाता क्यों है? क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा है आंखों के मानव नेत्र के बारे में कि जो पहला जो है दंडवाकार, ये प्रकाश की गति को बताती हैं, और दूसरा जो है शंक्वाकार, ये प्रकाश के अंतर में बताती हैं, सॉरी वस्तु की अंतर, वस्तु के कलर जो रहता है उसके अंतर में बताती हैं। तो शंक्वाकार हैं वह मुर्गे के आँख में तो एकदम सही रहती है केशिकाएँ जिसको हम बोलते हैं, लेकिन जो दंडवाकार हैं जो प्रकाश की गति को बताता है वह उसकी कमी के कारण मुर्गा जो है सूर्यास्त होते ही पहले ही कुकड़ू करने लगता है, चिल्लाने लगता है, उसको लगता है कि सुबह हो गया है। तो ये लगता है मुर्गे को, गति नहीं बता पाता है प्रकाश की। अगर थोड़ा सा भी उजेला हुआ तो उसको लगता है कि वह सुबह हो चुकी है, इसलिए वह चिल्लाने लगता है। दूसरा जो क्वेश्चन है, उल्लू रात में देख पाता है और दिन में क्यों नहीं देख पाता है? मुर्गा की आंख में दंडवाकार जो है कम मात्रा में होती हैं, उल्लू में जो है अधिक मात्रा में होती हैं। जब अधिक मात्रा में होंगी तो प्रकाश भी उसकी आंखों में अधिक मात्रा में दिखने लगेगा। अगर वह कोई वस्तु देखेगा तो उसको इतना चमकीला रख दिया जाए, जैसे हम सूर्य के उदाहरण लें, अगर सूर्य की तरह हम देखते हैं अपनी आंखों से तो सूर्य जो है बहुत ही तेज़ी तरीके से चमकता है, तो हम आंखों से देख नहीं पाते हैं। दंडवाकार केशिकाएँ अधिक मात्रा में पाई जाती हैं, जिसके कारण वह उसको दिन में दिखाई नहीं देता है और वह वस्तु को नहीं देख पाता है। अगर वह देखने की कोशिश करे तो उसे एकदम वाइट वाइट सा दिखाई देता है, तो इसलिए उल्लू को दिन के समय नहीं दिखाई देता है। और रात में वह इसलिए देख लेता है क्योंकि उजेला एकदम कम हो जाता है, सूर्यास्त बिल्कुल हो जाता है, जिसके कारण वह रात में आसानी से देख पाता है। अब इसमें टॉपिक आता है मानव नेत्र द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण। अब हम मानव नेत्र के बारे में पढ़ेंगे। चलिए, तो इससे, इसके लिए हम डायग्राम बना लेते हैं मानव नेत्र का। तो ये।
ये हो गया वस्तु का सिर, ये हो गया वस्तु का नीचे का भाग। तो जैसे वस्तु में से बहुत सारी किरणें निकलती हैं तो ज़्यादातर हम एक या दो किरणें लेते हैं, तो हम इसमें से तीन किरणें ले लेते हैं। एक ये आएगी, दूसरी यहाँ से ये आएगी और तीसरी ये यहाँ से यहाँ आएगी। अब ये यहाँ पर आप देखोगे ये इसकी आकृति कुछ इस प्रकार से है कि हमने उत्तल लेंस में पढ़ा था कि जो प्रकाश की किरणें हैं उसको एक बिंदु पर मिला देता है, तो वही आकृति हमारी आँख में दी हुई है। तो ये किरणें इतनी सारी आ रही हैं तो ये एक बिंदु पर बना देगा, एक बिंदु मिल जाएंगी यहाँ पर। अब ये प्रकाश की किरणें हैं एक बिंदु पर मिल गई हैं तो यहीं पर प्रतिबिंब बन जाएगा। उल्टा बना है, प्रतिबिंब बना है उल्टा, क्योंकि जब ए यहाँ पर आ गया है तो बी इसके ऊपर होगा, तो कैसा हो जाएगा, ये उल्टा हो जाएगा। ए ये हो गया, बी ये हो गया, तो ये उल्टा प्रतिबिंब, प्रतिबिंब बना है उल्टा। अब ये बिंदु मिले हैं यहाँ पर, तो अब यहाँ पर ये मिलते हैं तो आँख में मैंने आपको बताया है जब प्रतिबिंब बनता है तो वह बनता है रेटिना पर, तो यहीं कहीं मौजूद रहता है रेटिना। आप ये समझ जाइए कि जहाँ पर प्रतिबिंब बना है समझो वही है रेटिना, रेटिना पर बनता है। तो आप सोचोगे कि इसमें प्रतिबिंब बन रहा है उल्टा, यानी वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है उल्टा, लेकिन हमें सीधा कैसे दिखाई देता है? तो वह इसलिए दिखाई देता है क्योंकि हमारे शरीर में ऐसी तंत्रिकाएं पाई जाती हैं जो प्रतिबिंब उल्टा बनता है लेकिन उसे भी फिर भी हम सीधा देख पाते हैं वस्तु को। ठीक है, तो ये ये गॉड का दिया हुआ गिफ्ट है हमारे पास कि जो हम अगर हम कोई वस्तु देखते हैं तो वह हमें सीधी दिखाई देती है, लेकिन आँख में, ठीक है, अगर हम उसमें पढ़ेंगे उत्तल लेंस और अवतल लेंस में तो हमें जो है प्रतिबिंब उल्टा दिखाई देता है तो हमें उल्टा ही दिखाई देगा। जैसे हम वस्तु की एक किरण लेते हैं तो हमें उल्टा प्रतिबिंब है तो उल्टा ही प्रतिबिंब बनेगा, लेकिन आँख में ऐसा नहीं होता है, नहीं कि हम सीधा देख।